नमस्ते, मैं विद्याले का मुख्य छात्र अकाश दीप सयान आज की प्राता कालीन प्रातना सवा में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज नवंबर महा की 21 तारीक दिन सौमवार है भविश्य में भी आपको विद्याले संबंदीत अनेक जानकारिया मिलती रहे इसके लिए हमारे विद्याले के यूट्यूब चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब आवेश्य करें सर्व प्रथम आज के पंचांग की जानकारी के लिए मैं हमारे संस्कृत अध्यापक आचारे सुनील दत गोतम जी से निवेधन करता हूँ नमस्ते सर नमस्ते आकाश आज के पंचांग की अनुसार विक्रमी समवत दो हजार अठातर शक्समवत उनिसो तैतालेस आज मार्कशिश महा के क्रिश्न पक्ष की तृत्या देथी है अर्थार्थ मासिक गनेश चतुर्थी का वरत कल है आज का नक्षत्र मृक्षिवा आज का योग साध्य है प्रविष्टे की दिबाद करें तो आज मार्कशिश महा के सातने प्रविष्टे घटित हो रहे है मुस्लिम माहा रवी उलसानी की आज सोलह तारीख है धन्यवाद अब समय है आज की प्राता गालिन प्रात्नागा तो आईए मिलकर प्रात्ना गरते हैं All classes, be ready for गायत्री मंत्र तत्समितुल्वरेण्यम् भर्गोदे वस्यदी मही दियोयो नाह प्रचोद्या अम् भूर्बुबस्वा तत्समितुल्वरेण्यम् भर्गोदे वस्यदी मही तत्समितुल्वरेण्यम् भर्गोदे वस्यदी दियोयो नाह प्रचोद्या ओर्गोदे वस्यदी दियोयो नाह प्रचोद्या तत्समितुल्वरेण्यम् भर्गोदे वस्यदी मही दियोयो नाह प्रचोद्या ओर्गोदे वस्यदी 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 दियोयो नाह प् तुस्वर की देवी ये संगीत तुझ से हर शाक तेरा है हर गीत तुझ से तुस्वर की देवी ये संगीत तुझ से हर शाक तेरा है हर गीत तुझ से हम है अधिले हम है अधूरे तेरी शरल हम हमें प्यार देमा प्यशार देमा प्यार देमा हम क्यार दासे आमें तार देमा कुनी ओर समझी कुनी ओर जानी देदों की बात्यार देमा कुरानों की वानी हुाााlike उनियों ने संजी बेदों की भास्षा कुडानों की वानी जम्बी तो वानी जम्बी तो जाने षित्यागर हम को वर्दार दे मां इशार दे मां इशार दे मां अध्यान दासे अपेदार दे मां दुष्वे दबर्णी अखर दे मिराजे हातों में दीना मुपत सर्में साजे दुष्वे दबर्णी अखर दे मिराजे हातों में दीना मुपत सर्में साजे अंसे हमारे पिठा के अधेरे अध्यों जालों का संसार दे मां इशार दे मां अक्यान दासे हमेतार दे मां अस्तो मा सत्गमया तम्सो मा जोतिर गमया मृत्योर्मा अम्रितं गमया ओम शांती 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 ओम Be ready for National Anthem जनगण मन अधिनायक जयगे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराथा राविड उतकल वंगा विंध्य हिमा चल यमुना गंगा उत्चल जलधितरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशिष मागे गाहे तव जयगाथा जनगण मंगण दायक जयगे भारत भाग्य विधाता जयगे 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 प्राता कालीन प्रातना के बाद अब समय है आरोग्य विवेक के माध्यम से आरोग्य समंदित जानकारियों को एकत्र करने का इसके लिए हमारे साथ है साथमे कक्षा के चात्र अर्जुन नमस्ते अर्जुन नमस्ते अधरनिय परधानाचारिया जी उपरधानाचारिया जी अभी भावगण एवं मेरे प्रियसाथियों मैं अर्जुनकक्षा साथ में अका चातर आज आप सब के समक्ष मदुमक्षा में डंक मारने पर किये जाने वाली प्रातमिक चिकित साब बताने जा रहा हूँ जाता है मदुमक्षी का शहर जितना ही मीठा होता हूँ उससे अधिक गातक होता है मदुमक्षी अगर डंक मार दे तो उस जगहां पर सूजन आ जाती है साथ ही साथ बहुत तेज दर्द शुरु हो जाता है आला कि हर किसी में अलग अलग लक्षन दिखाई देते हैं कुछ कुछ लोगों को तेज जर्द होता है तो कुछ को केवल प्रभाविज जगा पर सूज़ना जाती है। कुछ को वो जगा लाल पड़ जाती है। मदुमक्की के डंक का असर या तो कुछ घंटे या एक दो दिन तक रहता है। आप चाहें तो मदुमकी के डंक का इलाज घर पर ही कर सकते हैं अगर सिती बहुत खराब ना हुई हो तो इन उप्पियों का अपनाने से राहत मिलेगी सबसे पहले मदुमकी के डंक को जितनी जल्दी हो सके निकाल ले डंक जिजनी जल्दी निकलेगा उतनी ही जल्दी जहर का असर कम हो जाएगा वरना शरीर में जहर फैलने का खत्रा बढ़ जाएगा डंक निकालने के बाद उस जगहा पर एंटी सेप्टिक साबून और साफ कर लीजे उसके बाद संभाविज जगहा पर पोँच कर कोई एंटी सेप्टिक क्रीम लगा लिजे बरफ लगाए प्रभाविज जगहा पर बरफ लगाने से कई तरह की परेशानियों और लक्षणों से रहत मिल जाएगी बेकिंग सोडा रहेगा फायदे मन्द बेकिंग सोडा अल्कलाइन होता है जो की जेहर के असर को कम कर देने में मदद करता है बेकिंग सोडा लगाने से दर्द खुझली और सूजन में रहत हो जाती है मत मक्य काट लेने पर शहद का इस्तमाल करना भी बहुत फायदे मन रहता है ये जहर को फैलने नहीं देता और इसका एंटिबैक्टिरियल गूर संकर्मन बढ़ने नहीं देता सफेद टूस पे लगाने से भी डंक के दर्द मेराहत मिलती है ये जहर के अमलीनिय प्रभाव को कम करता है इसके इस्तमाल से दर्द सूजन मेराहत मिलती है धन्यवाद आपका दिन मंगल मैं हो धन्यवाद अर्जुन अब समय है हिंदी के शब्द एवं वक्ये को जानने का इसके लिए हमारे साथ है आठ्मी कक्षा के चात्र आरेन नमस्ते आरेन शर्मा नमस्ते मेरा नाम आरेन शर्मा है मैं आठ्मी अग अक्षा का शात्र हूँ आजगा शब्द है वेदना यह एक संग्या शब्द है जिसका लिंग है इस्ते लिंग इसका अर्थ है एक ऐसा मनोभाव जो अत्यादिक मान्चिक और शारिरिक पीडा के इकारण उत्पन होता है इसके परियाय वाची शब्द है पीडा, व्यथा, कष्ट इसका विलोम शब्द है आनंद आज का वाक्य है मुन्शी प्रेम चंद की रचनाओं में ग्रामिन जीवन की वेदना जलगती है रनेवाद आरेन, अब समय है जनम दिवस वाले छात्रों को जनम दिवस की शुब कामनाय देने का तो आईए मिलकर जनम दिवस वाले छात्रों को जनम दिवस वे अफसर पर गाय जाने वाले गीत गाकर शुब कामनाय देते हैं सागर में एक लहर उठी तेरे नाम की तुम्हें मुबारत खुशियां सालो साल की सागर में एक लहर उठी तेरे नाम की तुम्हें मुबारत खुशियां साल की तुमको है जीवन में बढ़ते ही जाना तुमको है जीवन में बढ़ते ही जाना तुम हो सुन्दर बूंद उसके नाम की तुम हो सुन्दर बूंद उसके नाम की हम देख पा रहे हैं हमारे विद्याले के प्रधानचारे उप्रधानचारे अध्यापक, अभिवावक एवं छात्र भी जनमदियोस वाले छात्रों को जनमदियोस की शुपकामनाय दे रहे हैं आप सभी को शुपकामनाय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आज की प्राता कालियन प्रातना सभाव में इतना ही एक बार फिर आपको याद दिला दें विद्याले समंदित अनेक जानकारियों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब आवश्य करें नमस्ते कि लिए एक जानकारियों के लिए आपको याद प्राता है